हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे नाविक, जीडी, डीबी और यांत्रिक के रिगार्डिंग जो अभी कुछ समय पहले रिजल्ट आए हैं, यानी कल के डेट में जो आपके रिजल्ट आए हैं उससे रिलेटेड कुछ यहाँ पे बच्चों को प्रॉब्लम हो रहे हैं, उस प्रॉब्लम को यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। बच्चों का कहना था कि सर हमारा ऐसा ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, उनका क्या प्रॉब्लम आ रहा है और हम आपको कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिटेल डिस्कशन होने वाली है। सो वीडियो पे पूरा बने रहिएगा और एक एक पॉइंट को बिना स्किप किए हुए देखिएगा ताकि आपके डाउट क्लियर हो सके। देखिए यहाँ पे आपको बच्चे का प्रॉब्लम था कि सर हमारा Cutoff 62 जा रहा है और हमारा Marks जो ऑब्टेंड है, यानी जो हम Marks ला रहे हैं वो हमारा 64 Marks है, फिर भी हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाया और हम सेकेंड स्टेज के लिए यानी सेक्शन 2 के लिए शॉर्टलिस्टेड नहीं हो पाए। ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि हमने सर Cutoff को क्लियर कर लिया है लेकिन हमारा मार्क Cutoff हमारा 62 ही है और Marks हमने 64 लाया है, यानी 64 में से 62 गया तो कितना हो गया बच्चे, 2 Marks, यानी हमने 2 Marks एक्स्ट्रा लाया है। एक Marks इवन आप एक्स्ट्रा लाए तब भी आप Cutoff से ज़्यादा होते ही मात्र आप उसके सिलेक्शन को, क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे सेलेक्ट क्यों नहीं हो पाए, इसके पीछे भी एक रीज़न है, इसके पीछे एक रीज़न है। तो चलिए हम उस रीजन्स को समझते हैं, उस पूरे कारण को समझते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। और जिन बच्चों का सिलेक्शन हो गया है, हमारे बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, हम उनमें से कुछ बच्चों का आपको वीडियोस बना के दिखाएंगे कि उन बच्चों का नाम, रोल नंबर सभी चीज़ देके कि उन्होंने कैसे पढ़ाई किया, क्या किया, सभी चीज़ बताएंगे उनके बारे में आने वाले वीडियोस में। तो आपको जिन बच्चों का नहीं हो पाया तो उनके लिए भी बताएंगे कि आप टेंशन बिल्कुल ना लें, जैसे पढ़ाई कर रहे हैं पढ़ाई करें, हम भी आपको पढ़ाते हैं कोस्टगार्ड के लिए, तो हमारे से भी पढ़े और आप जहाँ से पढ़ते हैं वहाँ से भी पढ़े, बस फिर से मन से पढ़े ताकि क्या हो आपका नेक्स्ट टाइम में सिलेक्शन हो सके, ठीक है। आइए यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि Coastguard GD के बारे में। अगर हम आपको सिर्फ जीडी का एग्जांपल लेके बताते हैं, सिमिलरली हर एक चीज़ में आपको डीबी में और आपके यांत्रिक सभी में सेम फॉलो होंगे। हम आपको यहाँ पे जीडी का एग्जांपल लेके सिखाते हैं, आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए सेक्शन 1 और सेक्शन 2, जीडी में दो आपके सेक्शन होते हैं, सेक्शन 1 सेक्शन 2, आपको दोनों सेक्शन का एग्जामिनेशन देना होता है, ठीक है। सेक्शन 1 की बात करते हैं तो सेक्शन 1 का जो आपका मैक्सिमम Marks होता है, सेक्शन 1 का जो मैक्सिमम Marks होता है वो 60 Marks का होता है और सेक्शन 2 का जो मैक्सिमम Marks होता है वो 50 Marks का होता है। ये दोनों Marks फिक्स्ड होते हैं। पासिंग Marks जो होता है सेक्शन 1 का वो 30 होता है और आपका पासिंग Marks सेक्शन 2 का 20 होता है, ठीक है। तो ये दोनों आपका फिक्स हो गया, 60 और 30 और 50 और 20। आपका चेंजिंग कहाँ पे होगा, Marks ऑब्टेन में, यानी जो आप Marks लाएंगे उसमें आपका चेंजिंग होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं कि आप इन्हें एग्जाम दिया जीडी का, तो आपको सेक्शन वन में, सेक्शन 1 में सो आपको कितना आ रहा है, सेक्शन 1 में से आपका आ रहा है 32 Marks. मान लेते हैं सेक्शन 1 में से 32 Marks आ रहा है और आपका सेक्शन 2 में जो आपने एग्जाम एग्जामिनेशन दिया उसमें आपका कितना आ रहा है, उसमें आपका आ रहा है 25 Marks. सेक्शन 1 में 32 Marks, सेक्शन 2 में 35 Marks. तो आपका 32 प्लस 25 करेंगे तो कितना होगा, 3 2 कितना होगा, 5 होगा और 5 2 5 6 7 होगा, यानी कितना होगा आपका 57 हो जाएगा। आपने लाया Marks 57, आपने 57 Marks लाया, लेकिन आप क्या करेंगे, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए आपका जो Cutoff होगा, आपका जो Cutoff होगा वो कितना होगा, 62 होगा। मान लेते हैं आपका Cutoff 62 होगा, ठीक है।
तो आपने Marks कितना लाया, आपने Marks लाया 57, लेकिन Cutoff कितना है 62, तो आप क्या होंगे, क्वालिफाई नहीं होंगे। भले आप सेक्शन वन के जो पासिंग Marks का क्राइटेरिया है उसको आपने फुलफिल किया है, आपने सेक्शन टू के पासिंग Marks के क्राइटेरिया को फुलफिल किया है, फिर भी आपने Cutoff के क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं किया है, इस कारण से आपका सिलेक्शन नहीं होगा। यहाँ पे लिखेगा आपका not selected for stage two, समझ रहे हैं, ये आपका एक कंडीशन बनेगा, समझ रहे हैं, ये आपका एक कंडीशन बनेगा जब आपका क्या होगा, आपने दोनों सेक्शन के क्राइटेरिया को फुलफिल किया लेकिन ओवरऑल जो Marks के Cutoff है उसको आपने फुलफिल नहीं किया, तो आपका ये कंडीशन बनेगा, तब भी आप सिलेक्टेड नहीं होंगे। तो एक कंडीशन आपका फुलफिल हो गया, इस टाइप के बच्चे को जो भी प्रॉब्लम होगा तो उनको ये अब डाउट खत्म हो गया होगा। अब चलिए, अब हम क्या करने वाले हैं, और हम नेक्स्ट तरीका से बनाने वाले हैं आपको। नेक्स्ट हमारा क्या होगा, नेक्स्ट वे जो होगा, अब हमारे बच्चों को किस प्रकार से Marks आएंगे और वो कैसे कैसे क्या करेंगे उसको यहाँ पे हम देखेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मान लेते हैं कि जो Cutoff है, Cutoff है वो कितना है, अभी भी हमारा 62 ही है। और बच्चों का जो Marks ऑब्टेन है, बच्चों का जो Marks ऑब्टेन है, इसमें 60 Marks का एग्जामिनेशन है, तो इसमें बच्चों का आ जाता है 40 Marks या फिर कहें आपका 45 Marks, ठीक है। और सेक्शन टू में, सेक्शन टू में बच्चे का आता है आपका कितना, आपका 19 Marks आ जाता है। कितना आता है आपका, 19 Marks आ जाता है, या फिर कहें आपको 50 या फिर सिंपली 19 समझ लीजिए, चलिए मानते हैं कि 19 आ जाता है, ठीक है। अब आपका टोटल Marks कितना हो गया आपका 45 प्लस 19, कितना हो गया 45 प्लस 19 आपका, ये 4 और 5 कितना 50 हो गया, और आपका इसमें से 9 गया तो कितना 60 हो गया, और ये आपका 64 हो गया। अब आपका जो टोटल Marks है वो आपका 64 Marks है, यानी आपका जो Cutoff है, आपका Cutoff कितना है, आपका Cutoff है 62 और आपने लाया 64, ठीक है। तो यहाँ पे तो आपका Cutoff का क्राइटेरिया आपने फुलफिल कर लिया, तो बच्चों को लग रहा होगा कि हम तो अब क्या हो गए, आपका सेलेक्ट हो गए, हम तो सेलेक्ट हो गए, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों सेलेक्ट नहीं हुए आप, फिर भी यहाँ पे आपका लिखेगा not selected. ऐसा क्यों लिखेगा not selected, क्योंकि आपने जो पासिंग Marks के सेक्शन वन के क्राइटेरिया है 30 नंबर का, उसको आपने फुलफिल किया है, लेकिन जो सेक्शन टू के पासिंग Marks का क्राइटेरिया है 20 नंबर, ठीक है, उसको आपने फुलफिल नहीं किया, यानी आपको यहाँ पे सिर्फ 19 नंबर आए। इस कारण से आप, इस कारण से आप यहाँ पे क्या होंगे, not selected आपको लिखेगा, क्योंकि आपने क्या करना है, आपको दोनों सेक्शन वन और सेक्शन टू दोनों के पासिंग Marks के क्राइटेरिया को फुलफिल करने के साथ साथ आपको क्या करना है, ओवरऑल Cutoff को भी पार करना है। तो यहाँ पे आपने ओवरऑल Cutoff पार कर लिया, लेकिन आपने जो क्राइटेरिया था आपका 30 Marks और 20 Marks का, उसको आपने फुलफिल नहीं किया। आपको दोनों सेक्शन में जो आपके पासिंग Marks के क्राइटेरिया होते हैं उनको फुलफिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक आपका पॉसिबिलिटी हो गया। तो इस टाइप के प्रॉब्लम बच्चों को आ रहे थे कि सर ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों हम नहीं सेलेक्ट हो पा रहे हैं, तो ये आपका यही आपका यही रीजन है कि आप सेलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं कि आपने सेक्शन वाइज Cutoff को क्लियर नहीं किया है। भले आपने ओवरऑल Cutoff को क्लियर कर लिया है, लेकिन आपने सेक्शन वाइज Cutoff को क्लियर नहीं किया है, इस कारण से आप क्या हो रहे हैं, सेलेक्टेड नहीं हो पाए, समझ रहे हैं। सो इस कारण से आपका कोस्ट गार्ड में कोई गलती नहीं है, आप इस रीजन से आपको नहीं पता होगा ये रीजन्स, सो इस कारण से हमने ये रीजन्स को बताया। बहुत सारे बच्चों को डाउट हो रहा था, इस कारण से हमने इसको पूरे अच्छे से समझा कर बताया है, ठीक है। चलिए अब हम मान लेते हैं कि किसी बच्चे को सेक्शन वन में 45 Marks आ गए, ठीक है, और सेक्शन टू में जो उनके और सेक्शन टू जो टू जो में जो उनके Marks आए वो कितना आएगा, 25 आ गए। अब जोड़िए नंबर कितना होगा आपका, 45 प्लस 25 टोटल हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा 45 प्लस 25, ये आपका हो जाएगा सेवेंटी नंबर, यानी आपका मार्क्स सेवेंटी है और आपका Cutoff 62 है, यानी आप क्या है इस क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं। साथ ही साथ आपने सेक्शन वन के जो पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया है तीस नंबर, आप इसको भी फुलफिल कर रहे हैं और आप कितना नंबर ला रहे हैं, फोर्टी फाइव ला रहे हैं, यानी ये भी क्राइटेरिया आपका फुलफिल है। यहाँ बीस नंबर का पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया है सेक्शन टू का और आप ला रहे हैं पच्चीस मार्क्स, तो ये भी क्राइटेरिया आपका फुलफिल है। आपने ये क्राइटेरिया फुलफिल कर लिया, सेक्शन टू के क्राइटेरिया को फुलफिल कर लिया और ओवरऑल क्राइटेरिया को भी फुलफिल कर लिया, तो आपको यहाँ पर लिखेगा सेलेक्टेड फॉर सेक्शन टू, क्या लिखेगा, सेलेक्टेड फॉर सेक्शन टू। तो ये सभी तीन क्राइटेरिया का जब तक आप फुलफिल नहीं कर पाते हैं तब तक आप सिलेक्शन नहीं होगा आपका। किसी भी एक रीजन से किसी भी एक क्राइटेरिया को आप फुलफिल नहीं करेंगे तो आपका क्या होगा, वहाँ पे सिलेक्शन नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारे रीजन्स थे आपके जो कि सारे बच्चों को प्रॉब्लम था। तो अब आपके ये शायद प्रॉब्लम नहीं रहेंगे, अब आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे और हम आपको बोलेंगे कि जो बीत गई सो बात गई। अब आपको जो आने वाले समय में जो वैकेंसीज आएंगी जून जुलाई के आसपास, उसमें आप जम के पढ़ाई कीजिए। हम आपको फिर से स्टार्टिंग से तैयारी करवाएंगे, टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप जहाँ से पढ़िए, आप हमसे पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए, आप बिल्कुल पढ़ाई कीजिए, आपको सारे चीज़ अच्छे से क्लियर होंगे, ठीक है। हमारे पढ़ाने से बहुत सारे बच्चों को क्लियर हुआ है, उनके रोल नंबर और उनको फ़ोटो हमने उनसे मांगा है, वो जैसे ही अपना फ़ोटो रोल नंबर भेजते हैं हम आपको उस पर वीडियो बनाकर बता देंगे कि इन इन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। तो चलिए बच्चे, इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको यहाँ पे ये भी बताएंगे कि देख सकते हैं इस बच्चे का क्या है, नॉट सेलेक्टेड है। क्यों नॉट सेलेक्टेड है? क्योंकि यहाँ पे जो पासिंग मार्क्स है तीस का और इनका आया है कितना मार्क्स, छब्बीस। यहाँ पे ये क्राइटेरिया को भी फुलफिल नहीं किए। यहाँ पासिंग मार्क्स है बीस का, इनका आया सोलह, इस क्राइटेरिया को भी फुलफिल नहीं किया इन्होंने। और यहाँ पे आपका जो passing marks overall cut off sixty two है और इनका आया कितना, फोर्टी टू आया, ये भी क्राइटेरिया को फुलफिल इन्होंने नहीं किया, यानी तीनों क्राइटेरिया को फुलफिल इन्होंने नहीं किया, इस कारण से यहाँ पे नॉट सिलेक्टेड है। इसमें से जब तक आपका तीनों क्राइटेरिया, जब तक ये भी ये भी ये भी तीनों क्राइटेरिया जब तक फुलफिल नहीं होगा तब तक आपका सिलेक्शन नहीं होगा। इसमें से कोई एक भी अगर आपका क्रॉस लग गया तब भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर सारे चीज़ समझ में आए होंगे, डाउट आपके क्लियर हो चुके होंगे, तो आप बिल्कुल बच्चे कमेंट पर लिखिएगा कि हाँ सर आपके बताए गए सारे डाउट हमारे क्लियर हो चुके हैं। तो thanks for watching video, तब तक के लिए बाय।